नमस्कार दोस्तों, आज हम घुटनों के दर्द को ठीक करने के लिए एक देसी नुस्खा बताने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल SUBSCRIBE नहीं किया है तो पहले SUBSCRIBE कर लीजिए, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे हाथ में है सरसों के बीज। सरसों के बीज है, इसे कहीं कहीं पे राई भी कहते हैं, एमपी में इसे राई भी कहते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि मैं एमपी का रहने वाला हूं, तो यहाँ पे इसे राई कहते हैं। और सरसों के बीज कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि ये ब्लैक कलर में है, थोड़े ब्राउन में है, तो कई येलो कलर के भी बीज आते हैं, वो अलग तरह के होते हैं। उससे भी मस्टर्ड ऑयल बनता है और इससे भी मस्टर्ड ऑयल बनता है। हम लोग तो इसी को मतलब इसी का तेल बनवा के प्योर तेल जो है इस्तेमाल करते हैं घर में, ठीक है, सरसों का। तो यह इसी प्रकार की आपको जो है सरसों के बीज चाहिए, ठीक है। दूसरे बीज नहीं होने चाहिए, यही वाले बीज चाहिए आपको जो ब्लैक कलर के, ब्राउन कलर के होते हैं, ठीक है। तो इनको आपने क्या करना है कि अच्छे से पीस लेना है, ठीक है। पीसने के बाद क्या करना है कि वैसे इसमें जो ऑयल सा निकलता है ना, तो वैसे भी ये थोड़ा पेस्ट टाइप बन ही जाएगा। और फिर इसमें क्या करना है आपने कि अगर आप 50 ग्राम तकरीबन पीसते हैं, ठीक है, तो उसमें 3-4 चम्मच आपने डालना है केरोसिन का तेल, यानी कि मिट्टी का तेल होता है ना केरोसिन, तो वही आपने उसमें मिलाना है, ठीक है। पीसने के बाद फिर मिलाना है आपने, अच्छा गाढ़ा सा पेस्ट बन जाना चाहिए, ठीक है। अगर ज़्यादा पतला होता है तो इसको थोड़ा सा और डाल लेना, पीस पीस लेना, पेस्ट टाइप बनना चाहिए ये, ठीक है। फिर क्या करना है आपने कि जहाँ पे दर्द है, यानी कि घुटनों पे दर्द है, ये घुटनों के लिए मैं इसलिए बोल रहा हूँ बार बार क्योंकि दूसरी सेंसिटिव स्किन पे नहीं लगाना है, ज़्यादा पतली स्किन पे नहीं लगाना है, आपने घुटनों पे ही इसको लगाना है इस नुस्खे को। तो इस पेस्ट को आपने घुटनों के ऊपर लगा ले, लगा लेना है और कम से कम आपने तीन से चार घंटे से लगे रहने देना है, मतलब साफ़ नहीं होना चाहिए, लगे रहने देना चाहिए। तो उससे क्या होगा कि ये नुस्खा जो है पूरा काम कर जाएगा आपका, ठीक है। और आपका जो दर्द है घुटनों का, मतलब कि इसको लगाते ही दस या पंद्रह मिनट में आराम मिलने लगता है। तो आप इसे लगा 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 के रखिए तीन से चार घंटे तक और फिर इसको साफ़ कर लीजिए, पानी से साफ़ कर सकते हैं, गर्म पानी से, ठीक है। और इस नुस्खे को रेगुलर कीजिए तो आपका जो घुटनों का दर्द है धीरे धीरे ख़त्म होना शुरू हो जाएगा और बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा आपको।
तो दोस्तों, अगर आपको इस नुस्खे से कोई भी दिक्कत लगती है, जैसे कि उस जगह पर रेडनेस होती है, खुजली होती है, जलन होती है, अगर आप इसको लगाते हैं या फिर फिंसियाँ निकलती हैं तो आप इस नुस्खे को तुरंत बंद कर सकते हैं और अपने वैद्य से सलाह ज़रूर ले सकते हैं और बिना वैद्य की सलाह के इसे इस्तेमाल ना करें। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।